क्या आपको पता है कि आप Facebook में कुछ ऐसा सेटिंग्स रखते हो जिससे आपको हमेशा से ऑटो प्ले वीडियो देखना पड़ता है और आप उसको ना ऑप्टिमाइज़ करते ना डाटा सेव होता है। तो आप Facebook में चले जाइए। Facebook में जाने के बाद ये जो सेटिंग ऑप्शन है, जब आप Facebook में आते हो ना तो इस तरह की आपकी Facebook दिखता है।
जताया नहीं जाता।
उसमें आपको ये थ्री लाइन प्रोफाइल फ़ोटो में आपको आना होता है और आप यहाँ पे सेटिंग्स बटन में आते हो। ये जो सेटिंग्स दिखा रहा हूँ ये बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग है, क्योंकि आपकी जो Facebook है वो Facebook आपको स्पाम समझ के रखा हुआ है। उसको कैसे क्लियर करेंगे, यहाँ पर देखो प्रेफरेंस आएंगे, नीचे देखो यहाँ पर एक ऑप्शन आएंगे मीडिया। इस मीडिया से हमने कुछ ऑप्शन सेटिंग करेंगे, ठीक है। इस मीडिया को क्लिक करने के बाद ये जितना भी आपको दिख रहा है, क्या-क्या दिख रहा है, सबसे पहले ये ऑप्टिमाइज़ को क्लिक करना है। ये जो ऑप्टिमाइज़ इसको आपको सेट करना है। और यहाँ पर देखो ये दिखा रहा है ना, ये जो आपको दिखा रहा है ये वाली सेटिंग्स, इसको आपको ऑफ करके ये आपको इधर नेवर ऑटो प्ले वीडियोस ऑन करना पड़ेगा, ठीक है। उसके लिए कैसे करेंगे, ये सीधा इसमें क्लिक कर दीजिए और डाटा सेवर आपने रख दिया, optimize adjust video to network condition. अगर आपकी नेटवर्क कंडीशन से अच्छा है तो आपकी अच्छी वीडियो देखेंगे और अगर स्लो है तो आप स्लो वीडियो देखेंगे। और ये नेवर ऑटो प्ले वीडियोस इसको ऑन करने का रीज़न ये है कि जब भी आप Facebook खोलते हो तो आपकी अपनी पोस्ट या वीडियोस जो आपको ऑटो प्ले हो जाता है वो Facebook ऐसा समझते हैं कि भाई आप अपने व्यू बढ़ाने के लिए आप खुद ही बार-बार इसको देख रहे हो, तो आपकी ये वीडियो कभी भी आपसे ऑन नहीं होना चाहिए, ऑटो प्ले नहीं होना चाहिए। आप किसी और की फ़ोन पे और की प्रोफाइल से वीडियो देखिए तो आपकी तभी ये वायरल होंगे या फिर आप स्पैम से बाहर रहेंगे। तो ये वीडियो की जो ऑटो प्ले ऑप्शन है, नेवर ऑटो प्ले वीडियोस आपको यहाँ पर क्लिक करके रखना है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ, आप प्लीज़ जल्दी से जल्दी इसको subscribe कीजिए और लोगों को बताइए, क्योंकि छोटी-छोटी वीडियो बना के मैं आपको ये सारे ऑप्शन जो है क्लियर करने की कोशिश करता हूँ। So thank you, thank you so much.